ओ भई अगर आपकी वी आई की इंटरनेट की स्पीड बहुत ही जादा सुलो है बहुत जादा कम है और आप Vodafone Idea की इंटरनेट स्पीड को इंक्रीज करना चाहते हैं बढ़ाना चाहते हैं तो आप हुमारी ये वीडियो को कंप्लेटली ज़रूर देखें चूँकि आज किस इस वीडियो के अंदर ऐसा method ऐसा तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ जिसको follow करते हुए आप Vodafone idea की हाइप आई स्पीड में internet access कर सकते हैं और चला सकते हैं अगर आप जानना चाहते हैं सीखना चाहते हैं तो प्लीज यार ये वीडियो को completely ज़रूर देखें क्योंकि ये वीडियो बहुत ही जदा informative and knowledgeable रहने वाली है तो आएए देखते हैं आज की ये वीडियो दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें गंटे को दबाएं ओल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने स्मार्टफोन के अंदर वी आई यानि वोड़ाफोन आइडिया की इंटरनेट स्पीड को कैसे इंक्रीज करेंगे अगर आप Vodafone Idea की internet speed को increase करना चाते हैं बढ़ाना चाते हैं आप सीखना चाते हैं कि V.I.E. की internet speed को कैसे increase किया जाता है तो आप हमारी ये वीडियो को completely जरूर देखे दोस्तों काफी समय से मारे चलर पर वीडियोज नहीं आ रही है लेकिन आप regular वीडियोज आपको देखने को मिलेगी तो चलिए आज मैं आपको बताने वाला हूँ की Vodafone Idea की internet speed को कैसे increase करेंगे इसके लिए आपको सबसे पहले अपने smartphone पर जाना है और आपके smartphone पर जहां कहीं भी settings option हो आपको settings के अंदर click कर देना है तो settings के अंदर जैसे ही आप click करेंगे तो आपके पास कुछ इस type के menu यहाँ पर आएगी इस menu के अंदर दोस्तो आपके पास जहां कहीं भी connection settings का option आए आपको connection setting वाले option पर click कर देना है connection settings पर जैसे ही हम click करेंगे तो हमारे पास कुछ इस type की menu आएगी और यहाँ पर आपके सामने Mobile Network वा उप्शन जिस जगे पर भी आए है आपको Mobile Network वाले उप्शन पर क्लिक कर देना है Mobile Network पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास कुछ इस टाइप की यहाँ पर Windows आएगी इस विंडो के अंदर आपके सामने यहाँ पर Access Point Name का Option आएगा आपको Access Point Name यानि की Appian Settings पर क्लिक करना है Appian Settings पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे और हम हमारी Second Sim को जैसे ही चूज करेंगे जो कि Vodafone Idea किये यहाँ पर VI किये तो वो आ जाएगी यहाँ पर हमें सबसे पहले Aid पर क्लिक करना है Aid पर हमें यहाँ पर सबसे पहले Name पर Type करना है Name पर हमें लिखना है VI5Z Turbo इसके बाद मैं दोस्तों हमें यहाँ पर लिखने के बाद OK कर देना है और फिर जाना है हमें APN पर APN पर हमें लिखना है VINet.co.in इसके बाद मैं OK कर देना है इसके बाद दोस्तों proxy पर हमें यहाँ पर कुछ भी लिखने की जरूत रही है और port और username पर आपको जाना है vi5z super आपको यहाँ पर लिखना है password आपको noteset करना है server noteset, mmsc noteset, mms proxy, mms port noteset mcc और mnc को as a tease रहने दे इसमें किसी भी तरह के changes करने की जरूत रही है authentication type पर PAP and CHAP को select कर लेना है append type को default रहने देना है append protocol के अंदर IPv4 and IPv6 append roaming protocol, IPv4 and IPv6 barriers पर जाना है और जो barriers मैं आपके सामने यहाँ पर लगा रहा हूँ इन barriers को आपको tick करना है और आपकी APN setting यहाँ से complete हो जाएगी इसके बाद आपको इस three dots पर click करना है और यहाँ से आपको save करना है फिर आपकी जो APN setting आपने करी है उस APN settings को simply आपको select करना है और activate करना है इस तरह से आपकी APN setting activate हो जाएगी और जब आप अपने internet को access करेंगे तो internet की speed पहले कि तुलना में काफे super fast रहेगी अगर in case आपके में यह working नहीं करती तो आप अपने default वाली settings को use में ले सकते हैं लेकिन I hope अगर आपके में working करें तो please do like sir and subscribe मिलते हैं दोस्तों next video के अंदर अगर आपको यह video अच्छी लगी हो तो जादा से जादा दोस्तों के पास air जरूर करें